पता नहीं क्या समझती।
क्या हुआ?
पड़ोसन से लड़ाई करके आ रही हूँ।
क्यों?
आपके बारे में कुछ भी उल्टा सीधा बोलती है, बुराई कर रही थी।
क्या उल्टा सीधा कह रही थी?
यही कह रही थी कि इसका पति बहुत स्मार्ट है, बहुत इंटेलिजेंट है, बहुत हैंडसम है। पता नहीं कहाँ से आप उसे स्मार्ट और इंटेलिजेंट लगते हो, मुझे तो ऐसा कुछ भी नहीं लगता आप में।
तुम्हारे दिमाग में ना गोबर भरा हुआ है।
हाँ तो इतनी देर से चाट क्यों रही है?
सुनो।
हाँ जी।
आपको पता है अपना नया पड़ोसी रोज अपनी वाइफ को किस करके जाता है, आप क्यों नहीं करते?
वो मैं कैसे कर सकता हूँ उसको, मैं जानता भी नहीं हूँ।
इतने बड़े बाल रखना बच्चों का खेल नहीं है, इसके लिए रोज घर वालों की 50 गालियाँ सुननी पड़ती हैं।
जाके कपड़े धुल दो।
का हो, हम तो उतना सुंदर भी नहीं की, तब काहे पगलाई रहेला?
तेरी सूरत पे नहीं हम तो तेरी सादगी पे मरते हैं।
सादगी उतार नहीं खे हमरा लगे, हम तो इतना काटल काटल गाड़ी देहनी कि कान से खून निकले लगेला।
तुम्हारी तपस्या ने मुझे प्रसन्न कर दिया है, क्या चाहिए तुम्हें?
हे विधाता।
हुनर में हरारू चाहे सुना।
असंभव, तुम वो वरदान मांग रहे हो जिसे देना मेरे वश में नहीं।
क्या तुम्हारे आंसू सूख गए भगवान?
सिर्फ 3.5 इंच काफी होता है लड़कियों को खुश करने के लिए, समझे? मेरा दिल एकदम साफ है, बिल्कुल मेरे बैंक अकाउंट की तरह।
तुमको पता है मिर्ची मुंह के अलावा कहाँ लगती है?
कहाँ लगती है?
पौधे में।
सही बोला।
वहां भी लगती है जहां आप सोच रहे हो।
हेलो बोलत काहे नहीं खू?
हेलो, का बोली?
का बोली? अब तो शादी सेट हो गई।
शादी सेट हो गई तो तोरा डांस करे आएला तो फिर हमरा इशारा पर नचबा कैसे?
ना?
मैं सिर्फ चावल बनाऊंगा तो अभी जा, और सिर्फ दाल बनाऊंगा लेकिन तड़का मैं नहीं लगाऊंगा।
अरे बिना तड़के के दाल खा लूंगा।
अब आए ना लाइन पे।
दामाद जी आप रबड़ी लोगे या खीर?
क्यों मम्मी जी, घर में एक ही कटोरी है क्या?
नहीं नहीं बेटे, और भी है।
मैं ना तुम्हारे लिए जान भी दे सकता हूँ।
जान तो कोई भी दे दे, मेरे साथ जी के दिखाओ।
बेबी, इस बार हम अपनी मैरिज एनिवर्सरी में कहाँ जाएंगे?
मैं सोच रहा हूँ कि जू चलेंगे।
एक्साइटिंग। और अगली बार?
अगली बार मैं तुम्हें वहां से वापस ले आऊंगा।
कहते हैं कि आदमी गलती कर कर ही सीखता है। ध्यान दीजिएगा, सिर्फ आदमी, औरत नहीं।
सूखे पत्तों की तरह बिखरा था मैं,
बड़े प्यार से समेटा किसी ने।
वाह।
सूखे पत्तों की तरह बिखरा था मैं, बड़े प्यार से समेटा किसी ने, बाद में आग लगा दी।
सुनो सुनो ना, कल मेरी मम्मी आ रही है।
अच्छा, पापा भी आ रहे हैं क्या?
क्यों?
वो किचन में मेरी मदद हो रही थी।
ये लगा लगा लगा।
एक बात पूछूं? तुम मुझे कब तक चाहोगे?
जब तक मेरी बीवी को ना पता चले।
मैं ज्यादा बोलती हूँ ना, तुम्हें परेशानी होती है ना मेरी आवाज से। आज के बाद तुम कभी भी मेरी आवाज नहीं सुनोगे।
अच्छा, जुबान कटवाओगी क्या अपनी?
नहीं, मैं बहरा कर दूंगी तुम्हें।
यार इतने सीरियस क्यों रहते हो? तुम संसार में आए हो, आईसीयू में नहीं।
कहाँ हो?
ऑफिस में हो। क्यों, क्या हुआ?
हमारी पड़ोसन भाग गई थी इसलिए पूछा।
पागल वागल है क्या?
सुनो ना, अपनी फोटोज भेजो।
नहीं यार, मैं गंदी दिखती हूँ।
I know baby, बस देखना चाह रहा था कितनी।